Nilanjan News में आपका स्वागत है। हम रखते हैं हर खबर पर नजर और देते हैं आपको पूर्ण, नवीनतम और विश्वसनीय खबर। tamil nadu की राजनीति आज एक बार फिर बड़े बदलाव की साक्षी बनी, जब AIADMK के दोनों धड़ों पनीरसेल्वम और पलानीस्वामी गुट ने हाथ मिलाते हुए विलय की घोषणा कर दी। इसी के साथ ही राज्य की सत्तारूढ़ पार्टी में लंबे समय से चली आ रही असमंजस की स्थिति भी खत्म हो गई। इस विलय से सबसे बड़ा झटका पूर्व मुख्यमंत्री Jayalalithaa की सहयोगी sasikala को लगा, जिनका अब राजनीतिक हाशिए पर जाना तय है। इस मर्जर के संकेत बीते कई दिनों से मिलने लगे थे और दोनों धड़ों ने एक दूसरे के प्रति नर्म रुख दिखाते हुए सुलह के संकेत दिए थे। एक होने की संभावना होते देख दोनों गुटों के सलाहकार सक्रिय हो गए और विलय की संभावनाओं पर मंथन शुरू कर दिया था। कई दौर की मीटिंग के बाद विलय की पटकथा तय हुई। इसके लिए सोमवार का दिन तय किया गया। दोपहर दो बजे के करीब दोनों गुट AIADMK हेडक्वार्टर पहुंचे और बातचीत शुरू हुई। बैठक के लिए निकलने से पहले खुद पूर्व सीएम पनीरसेल्वम ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। आधे घंटे की बातचीत के बाद ही दोनों गुटों ने एक होकर विलय की घोषणा कर दी। वहीं इस दौरान इस पर भी सहमति बनी कि पार्टी महासचिव रही sasikala को भी पार्टी से बाहर कर दिया जाए। दीनाकरण sasikala गुट की सी आर सरस्वती ने कहा, दोनों धड़ों के एक होने पर हमें खुशी है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि वो हमें क्यों दरकिनार कर रहे हैं। पलानीस्वामी और ओ पनीरसेल्वम ने मरीना बीच पर स्थित Jayalalithaa मेमोरियल में श्रद्धांजलि अर्पित की। दोनों धड़ों के एक होने के बाद पनीरसेल्वम ने कहा कि अम्मा के आशीर्वाद और दुआ की वजह से ये संभव हो पाया। इसके लिए सीएम पलानीस्वामी और उनके गुट के नेताओं का शुक्रिया। आज शाम साढ़े चार बजे उप मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे पनीरसेल्वम। इससे पहले रविवार को मीडिया से बातचीत में भी ओ पनीरसेल्वम ने कहा था कि जल्द ही इस पर अच्छी खबर मिल सकती है। हम पहले की ही तरह संगठित होंगे और पार्टी में किसी परिवार का दखल नहीं होगा। बता दें कि tamil nadu की राजनीति में पिछले कई महीनों से चल रहा एक ही पार्टी में दो धड़ों में विवाद जल्द खत्म हो सकता है।